वेरी गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका प्रॉपर्टी 2020 Dehradun में। ये अपना चैनल है और यहाँ पर 5000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर आ गए जिनको मैं कंटिन्यू वीडियो अपलोड करके देता रहता हूँ। और ये हैंडसम चेहरा मेरा ही है, चश्मा पहना देता हूँ अपने आप को। <laughs> तो <clears throat> ओके, तो आज की video में मैं आपके साथ में जो इन्वेंट्री शेयर कर रहा हूँ, सबसे पहले तो उस चीज़ के बारे में हम लोग यहाँ पर जान लेते हैं। तो आज की इन्वेंट्री है हमारे पास में 150 गज का ये plot है, ठीक है। इसका फ्रंट आएगा, इसका फ्रंट आएगा plot का, ये मैं बना रहा हूँ plot, ठीक है। plot कुछ इस तरीके से होता है, इसके आगे रोड हो गई। ये रोड जो है ये 20 फीट चौड़ी है, ठीक है, 20 फीट चौड़ी रोड है। और plot का, plot का फ्रंट आ जाएगा 26, 26 फीट का फ्रंट है, ठीक है। 52 की गहराई है, 52 की गहराई, तो ये एक सौ बावन गज हो गया, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक दो गज फ्री फालतू हो गया, फालतू नहीं हो गया, वो उतना ही है, ठीक है। लैंड यूज इसका रहेगा आर थ्री, ठीक है, मतलब कि आप इसमें M D D A, M D D A के द्वारा मैप को अप्रूव करवा सकते हैं और आपका मैप अप्रूव हो जाएगा। इसमें आप लोन ले सकते हैं, लोन इसमें अवेलेबल है, आप कोई से भी बैंक को उठा के ले आइए, वो आपको लोन दे देगा, because ज़मीन का टाइटल आर थ्री है, मतलब रेजिडेंशियल है। तीन फ्लोर के लिए आप यहाँ पर बाधित है, आप तीन फ्लोर का कंस्ट्रक्शन यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। तीन फ्लोर का मतलब कि आप अगर ग्राउंड फ्लोर बनाते हैं, उसके साथ में फर्स्ट फ्लोर और फिर उसके साथ में सेकंड फ्लोर, ये तीन फ्लोर आप यहाँ पर कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। प्राइस जो सर्कल रेट के हिसाब से आपको लोन मिलेगा वो वाले प्राइस भी बताऊंगा और मार्केट रेट भी बताता हूँ, ठीक है। ये दो तीन चीज़ें मैंडेटरी है जो आपको पहले बता देता हूँ, तो वीडियो को आगे देखने का आपका फ़ायदा है। अगर आउट ऑफ बजट और बजट से बहुत बाहर है तो फिर छोड़ना ही है, वैसे इतना ज़्यादा बाहर नहीं है, ठीक है। यहाँ पर जो अभी सर्कल रेट के हिसाब से आपको मार्केट रेट मिलता है वो मिलता है seven thousand five hundred circle rate के हिसाब से, ये इसका सर्कल रेट है, ठीक है। मार्केट रेट है यहाँ पर ट्वेल्व थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड गज का, क्योंकि सर्कल रेट गवर्नमेंट का रोड होता है, इसमें रोड्स के रेट इंक्लूड नहीं होते हैं, रोड्स के हो गए और डेवलपमेंट चार्जेस वगैरह कुछ नहीं होता है। मार्केट रेट ऑफकोर्स ज़्यादा ही होता है सर्कल रेट से, तो जो आपकी रजिस्ट्री होगी वो इस रेट पे, लोन वगैरह जो भी आप लेना चाहें इस रेट पे, और आप उसको बढ़ाते हैं तो इसमें कुछ टैक्स आता है। तो ये सारी जो पेमेंट कंडीशन की बात होगी वो हम फ़ोन पर या मिलकर एक्सप्लेन कर लेंगे। सबसे पहले तो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, जो मार्केट रेट रहेगा वो बारह हज़ार रुपये गज का रहेगा। बारह हज़ार रुपये गज के हिसाब से आपको ज़मीन को परचेस करना है, ठीक है। ये बारह हज़ार है, ठीक है। तो चलते हैं लोकेशन आपको समझाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम इस वक्त हैं, ये जो चौक है मेन चौक, इसको हम कहते हैं भाऊ वाला। ये है भाऊ वाला। मैं पेन का कलर चेंज कर देता हूँ, रेड कर देता हूँ, इससे ज़्यादा विजिबल रहेगा। ठीक है, ये है भाव वाला। भाव वाला कहाँ पड़ता है? दो तीन लैंडमार्क की बात कर लेते हैं, जैसे एक क्लॉक टावर, ठीक है, क्लॉक टावर से ये कम से कम 20 किलोमीटर है। वैसे तो 18 ही है, पर फिर भी मैं 2 किलोमीटर एक्स्ट्रा डाल के चलता हूँ, क्योंकि बहुत सारे भाई लोग आते हैं, वो पहुँचने के बाद कहते हैं नहीं जी 20 नहीं है 30 है। आ, क्योंकि एक्चुअली में कहीं भी आप नई जगह पे जाते हैं, पहाड़ वाले एरिया में जाते हैं, तो आपको डिस्टेंस ज़्यादा लगते हैं, ट्रैवल टाइम ज़्यादा लगता है, तो आपको लगता है डिस्टेंस ज़्यादा है। पर यहाँ पर बहुत अच्छे रोड है, तो आपको इन सब चीज़ों की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा, I S B T से भी ऑलमोस्ट ये सेम है 20 किलोमीटर, बट अगर आप क्लॉक टावर की तरफ से जाते हैं तो आपको लंबा पड़ता है। आपको बल्लूपुर चौक I S B T से आपको जाना है पहले माजरी की तरफ में, ठीक है, पुल क्रॉस करके माजरी मंडी, माजरी मंडी के पास से, माजरा के पास से यानी पटेल नगर के पास से आप सीधा बल्लूपुर चौक की तरफ चले जाए या शिमला बाईपास रोड की तरफ में चले जाए तो आप बहुत ही नियर आ जाएंगे। अगर आप यहाँ से क्लॉक टावर जाते हैं और वहाँ से घूम के आते हैं तो वो बहुत लंबा पड़ जाता है। तो इसलिए आप अगर माजरी की तरफ से आएंगे तो वो 15 या 12 किलोमीटर का ही डिस्टेंस पड़ेगा, इससे ज़्यादा का डिस्टेंस नहीं पड़ने वाला है। ओके, तो दो तीन चीज़ों की बता दी। अब क्या है Bhawwala चौक के पास, मार्केट है क्या, शॉप है क्या? तो यहाँ पर चलते हैं और यहाँ पर देखते हैं इनकी कुछ फ़ोटोज़। ठीक है, अब आ गए हम बिल्कुल Bhawwala चौक पे है। ये मैंने फ़ोटोज़ नहीं खींची है, ये गूगल की फ़ोटो है। ठीक है, आप आए हैं Dehradun, इस तरफ से आ रहे हैं आप। ठीक है, ये एरिया पूरा Bhawwala चौक है। ठीक है, ये जहाँ पे पीपल का पेड़ है, ये एरिया पूरा Bhawwala चौक है। ठीक है, यहाँ पर मैं एक बार और पिन को थोड़ा सा पीछे जाके ड्रॉप करता हूँ, बिल्कुल चौक पे चलते हैं हम, यहाँ पे इस जगह पे। ठीक है, इस जगह पे बिल्कुल चौक आ जाएगा, तो यहाँ से आपको ज़्यादा क्लियर दिखाई देगा। ओके, ये आए आप Dehradun की तरफ से। ठीक है, ये चौक है, ये Dehradun की तरफ से आए आप। इधर से अगर जाएंगे तो यहाँ पर यूपीएस कॉलेज है, उपेस, ठीक है, उत्तरांचल पेट्रोलियम यूनिवर्सिटी है इस साइड में। सीधा सीधा आप चले गए तो ये है तिलवाड़ी, तिलवारी, ठीक है, और इस टाइप में जिस साइड में हम खड़े हैं ये चला जाता है सहसपुर की तरफ, सहसपुर यानी सिलाकुई। अब मैं आपको आसपास दिखा देता हूँ। देखिए छोटे मोटे दुकानें आपको दिख रही हैं। ठीक, ये है ये हेयर सैलून है, यहाँ पर स्वीट शॉप है, ठीक है। आगे आप जाते हैं तो हॉस्पिटल भी है और मेडिकल एज मेडिकल के लिए दुकानें, रेस्टोरेंट वगैरह। ये देखिए, ये जा, चला जाता है राजा वाला सेलाकुई की तरफ में रोड है ना, ऑपोजिट में हम डूंगा की तरफ चले जाते हैं। सीधा इस पीपल के पेड़ से अगर आप जाएंगे, ये वाला जो रोड है तो ये चला जाता है तिलवाड़ी के लिए। आपको यहाँ पर ज़रूरत का सारा सामान मिलेगा। आपको ये मार्केट दिख रहा है, ये मार्केट में ज़रूरत का सारा सामान है, सब कुछ मिलता है यहाँ पे आपको। आपको कहीं दूर जाने की ज़रूरत नहीं है और अच्छी दुकानें, अच्छी क्वालिटी का आइटम मिलता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको जैसे आप कोई काम करना चाहते हैं तो काफ़ी दुकानों में रेंट पर्पज़ से ओपन भी कर सकते हैं आप। यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर, ग्राउंड फ्लोर, बहुत कुछ मिल जाएगा, ठीक है। तो लोकेशन आप समझ गए। आप हमने plot के लिए किस तरफ जाना है, जैसे ही आप Dehradun की तरफ से आए, Dehradun की तरफ से आपको दोनों लेफ्ट और राइट किसी साइड नहीं मुड़ना है। आप यहाँ से सीधे चले जाए तिलवाड़ी वाले मार्ग पे। कितना आगे जाना है मैं आपको यहीं से दिखा दूंगा। यहाँ से और थोड़ा सा तिरछा हो गया मैं, इस पेड़ के पास से दिख नहीं रहा है। आप यहाँ से, यहाँ से जैसे आगे जाते हैं तो यहाँ पर आपको एक मेडिकल शॉप दिखेगी। थोड़ा सा आगे जाके एक मेडिकल शॉप होगी और वहाँ पर ठाकुर क्लिनिक का बोर्ड लगा है, ठीक है। ठाकुर क्लिनिक या फिर भट्ट हार्डवेयर, ऐसे करके लिखा होगा, भट्ट हार्डवेयर, ठीक है। आपको बिल्कुल उसके पास जाना है। तो चलते हैं, चलिए उसके पास ही चलते हैं। मैं आपको सारी चीज़ें दिखाऊंगा, एक एक करके बताऊंगा और आपने plot को परचेस करना है। ये आए देखिए, आप थोड़ा सा आगे आए, फर्स्ट जहाँ से राइट मुड़ रहा है, फर्स्ट राइट मुड़ रहा है, बिल्कुल इस पॉइंट से मैं फ़ोटो भी दिखा देता हूँ आपको, मैं सारी सुविधाएं लेके चलता हूँ। ये आए देखिए आप, ये आया Bhawwala चौक से, ये है वो पीपल का पेड़। आप यहाँ से आए और यहाँ से आने के बाद में ये आपको देखिए मेडिकल दिखा, मेडिकल शॉप दिखाई दे रही है, ठाकुर मेडिकल स्टोर। और इस साइड में ये एक पंचायत ने बैठने के लिए बनाया है एरिया, है ना, ये पंचायत ने बैठने के लिए बनाया है। यहीं से ये वाला जो रास्ता जा रहा है, ये वाला रास्ता जा रहा है, इस रास्ते पे आपने जाना है कहाँ तक, इस घर तक, ठीक है। मेन रोड पे अभी हम खड़े हैं। मेन रोड से कितना होगा ये, ये ज़्यादा से ज़्यादा होगा सौ मीटर, मतलब आप पैदल चल के भी जा सकते हैं। और ये मार्केट का एरिया है, इस साइड में पूरा मार्केट लगता है, ठीक है। यहाँ पे मैं बोर्ड दिखा देता हूँ आपको, कुछ बोर्ड है यहाँ पे, ये देखिए, ये भट्ट हार्डवेयर है, ठीक है। इन्होंने एरो बना रखा है, इसी साइड में जाना है। यहाँ पर ठाकुर क्लिनिक का भी बोर्ड लगा है और बहुत सारे बोर्ड लगे हैं, छोड़िए इन सबको टाइम नहीं देते हैं, board are not so important what we are looking for. तो यहाँ पे आए हम, यहाँ से हमने, मैंने आपको जैसे कि बताया सौ मीटर चलना है। सौ मीटर चल के आप यहाँ से लेफ़्ट साइड में टर्न हो गए। मैं इस पॉइंट को भी आपको दिखा दूँ क्या, पूरी एक एक चीज़ दिखाऊंगा मैं, डिटेल्स में आपको बताता हूँ, पर वीडियो लंबी हो जाती है इसलिए मैं डिटेल में ज़्यादा नहीं लेकर चलता हूँ। ये आए देखिए, आप मेन रोड से आ रहे हैं, आप इस तरफ से आए आप मेन रोड से, ठीक है। और ये आ गया फर्स्ट लेफ्ट, ठीक है। अब मैं आपको पीछे का भी दिखाऊँ मेन रोड, चलिए वो भी दिखा देता हूँ। ये plot एक खाली पड़ा है इसके बगल में, यहाँ से, यहाँ से एंट्री ली जहाँ पर वो ठाकुर क्लिनिक का बोर्ड और भट्ट हार्डवेयर इस जगह पे, यहाँ पे भट्ट हार्डवेयर की दुकानें बहुत बड़ी है, ठीक है। तो अब, अब क्या करना है, हाँ अब क्या करना है, हम चले सीधा plot पे या फिर रास्ता और दिखाऊँ आपको? चलिए दिखा देता हूँ। आप आए सीधा, यहाँ से आए, ये आपको टर्न पकड़ना है और यहाँ से अपने आप टर्न हो जाना है, यहाँ से आप अपने आप टर्न हो जाएंगे, ठीक है। मैं पीछे का भी दिखा सकता था आपको, ये घर भी दिखा सकता हूँ, बट क्या फ़ायदा, फ़ायदा है, फ़ायदा है, एक्चुअली में फ़ायदा है। मेरे को याद आ गया क्या फ़ायदा है। फ़ायदा ये है, मैं आपको ये रोड दिखा देता हूँ ना। कई लोग जब यहाँ पे मैं विज़िट कराने के लिए आया था, कई लोग बोल रहे थे रोड बड़ी कंजस्टेड है। देखिए रोड कैसे कंजस्टेड हो सकती है, ये रोड आप देख रहे हैं, ये रोड कैसे कंजस्टेड हो सकती है। थोड़ा सा और आगे लेके चलते हैं अपनी पिन को, ताकि इसको जूम इन करना पड़ेगा, वो ज़्यादा जूम इन नहीं हो पा रहा है, बट फिर भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे आप जब आते हैं, इस मोड़ पे आएंगे, इससे पहले भी देख पाएंगे आप, ये है गेट, ये है गेट, और यहाँ से ये है इस बाउंड्री तक है रोड, ठीक है। गवर्नमेंट की बनाई हुई रोड क्या होती है, ऐसी होती है गवर्नमेंट की, ये बनाई हुई है रोड। ये होगा ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 12 फीट। इसके बाद ये भी रोड का ही पार्ट है, जहाँ पे ये गाड़ी खड़ी है ये भी रोड का ही पार्ट है, बाउंड्री टू बाउंड्री रोड होती है, ठीक है। ये, ये कम से कम नहीं तो भी 30 फीट की रोड है। आपको ये 10 फीट नहीं दिख रही है, ये आपको ये भी लेना है ना रोड, तो ये भी ये 30 फीट की रोड है। अब क्या करें, गवर्नमेंट को जाके बोले कि भाई साहब ये 10 इधर भी 10 इधर भी कवर करके चलो आप, वो तो लड़ने वाली बात हो जाएगी ना, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं एक गाड़ी खड़ी है, गाड़ी के बावजूद भी काफ़ी स्पेस है, आपकी यहाँ से आराम से गाड़ी आ जा सकती है, ये बताना चाह रहा था मैं आपको, ठीक है। तो रोड का कोई इशू नहीं है। अब हम सीधा चल रहे हैं plot पर। देखिए आपने यहाँ से एंट्री ली और आप सीधा सीधा आएंगे, अब आपको कहीं लेफ्ट राइट नहीं मुड़ना है, ठीक है। मैं आपको plot की video दिखाना, फ़ोटोज़ दिखाना चाहता हूँ। यहाँ से आए आप, यहाँ पर बोर्ड लगा है दीप कॉलोनी का, ये दीप कॉलोनी शुरू हो जाती है, ठीक है। हमारे पास में फर्स्ट लेन में ही है, इस घर के पास में ही plot है। तो ये शायद पुरानी फ़ोटोज़ हैं, अभी तो बहुत अच्छा एरिया हो गया है वो, ठीक है। ये आ गए हैं हम, ठीक है। ये है हमारे पास में plot. एंट्री कहाँ से हुई है, एंट्री हुई है ये, ठीक है, एंट्री हुई है यहाँ पर। अभी हमने बोर्ड लगा दिया है दीप कॉलोनी, अब कुछ घर भी बनने लग गए हैं। यहाँ पे हमने क्या किया है, यहाँ जहाँ से पिलर शुरू हो रहे हैं यहाँ से ही हमारे plot शुरू हो रहे हैं। तो यहाँ हमने क्या किया है, हमने डाली है ऐसे सीधी सीधी रोड, ये डाल दी है गाइस रोड, ठीक है, ये है बीस फीट की। और यहाँ बन रहा है हमारे पास में ये ये यहाँ जाके ना ऐसे ये डेड हो जाता है, ठीक है, यहाँ पे डेड हो जाता है, यहाँ बंद है, इसके बाद किसी और की ज़मीन है। तो यहाँ पे हमारे पास में ये जो plot थे ये हमने sale किए हैं। इसके बाद में एक plot लास्ट से sale किया है, एक plot यहाँ पे sale किया है, ठीक है, एक plot यहाँ बचा हुआ है, ये twenty six by fifty two है, ठीक है, ये वाला plot. फेसिंग क्या आ जाएगी, ये वेस्ट साइड में फेस है, ठीक है, मेन रोड से फर्स्ट सेकंड छोड़ के थर्ड नंबर का plot है, थर्ड नंबर का या सेकंड नंबर का है ये plot, लास्ट वाला plot जो है वो sale हो रखा है, ठीक है। तो ये plot मिल रहा है, ज़मीन प्लेन है, पूरी प्लेन है, आसपास का व्यू देखिए आप, यहाँ से आपको हिल व्यू दिखाई देता है, अच्छा हिल व्यू है। पीछे ईस्ट साइड में सामने घर बने हैं पक्के, इनको यहाँ पर ये देखिए बिजली के पोल लगे हैं, ठीक है, ये रहा बिजली का पोल लगा है, ठीक है। वाटर कनेक्शन यहाँ पर यहाँ तक आ रखा है वाटर कनेक्शन, इसके बीच का हमने डालना है, वो हम डाल के देंगे आपको, ठीक है। और आ, मैं दूसरी साइड का आपको व्यू दिखाना चाहता हूँ एक्चुअली में व्यू एक बार देख लेंगे तो उसके बाद में देख रहे हैं आपको सारे में घर बने हुए हैं, ये भी घर बना हुआ है, अभी तो और भी घर बन गए हैं यहाँ पे ना, ये पुराना अपडेट नहीं है वीडियो, ठीक है। ये भी देखिए घर बना हुआ है, तो व्यू अच्छा है, ज़मीन प्लेन है, कहीं दूर दूर तक कोई खड्डा नाला नहीं है, ठीक है। आसपास में पेड़ है, लोकेशन बहुत अच्छी है, पास की लोकेशन है, मेन रोड से इतना दूर नहीं है, ठीक है। तो आपको बहुत बढ़िया चीज़ मिल रही है, बहुत सुंदर चीज़ मिल रही है। तो आप यहाँ पे साइट को विजिट करने के लिए मुझे क्या करेंगे, आप मुझे कॉल करेंगे। मैं <coughs> वैसे तो डिस्क्रिप्शन में भी अपना नंबर दे दूंगा, आपने कॉल करना है मुझे nine three eight nine two one eight nine six seven, Anoop Pathak नाम है मेरा, ठीक है। अगर मेरा नंबर बिजी रहता है, मैं कहीं पे कॉल पे बात कर रहा हूँ, नंबर बिजी रह रहा है, तो अगेन अगेन कॉल करके आप परेशान ना होएं, मेरे को व्हाट्सअप पे एक मैसेज ड्रॉप कर दीजिए, तो मैं आपको कॉल बैक कर लूँगा, ठीक है। plot के बारे में, पेपर्स के बारे में सारी जानकारी दे दूंगा। इसी तरीके की और वीडियो कंटिन्यू आपको मिलते रहेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे। Thanks for watching, will see you in the next video.